हेलो दोस्तों, आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर adani power के बारे में। इस कंपनी के आज क्वार्टर टू के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं एंड कंपनी कितने अच्छे से प्रॉफिट जनरेट कर पा रही है वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। प्रॉपर रिजल्ट देखना, इस कंपनी ने कहाँ पर अच्छे से इम्प्रूवमेंट की है, कंपनी के अंदर के जो डिसीजन है इसको कितने बेनिफिट दे सकते हैं एंड इसके अंदर आपने जो निवेश किया हो या आप करना चाहते हैं adani power के अंदर, तो इस रिजल्ट को देखिए, जिससे आपको क्या होगा पता होगा कि कंपनी आगे कैसे डिसीजन ले रही है और उसका इम्पैक्ट इसके रिजल्ट के अंदर कैसे दिखाई दे रहा है। क्योंकि देखिए जो भी रिजल्ट होते हैं वो कंपनी के यहाँ पर एक्शन का ही नतीजा होते हैं ना, तो इसलिए आप यहाँ पर रिजल्ट को ज़रूर देखिए। पहले मैं आपको यहाँ पर adani power के कोई अनाउंसमेंट है क्या वो बता देता हूँ। तो देखिए खाली आज यहाँ पर कंपनी ने जो रिजल्ट है उसके बारे में ही डिस्कस किया है। एंड दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो adani power एक सुपर स्टॉक है, बिल्कुल इसमें कोई डाउट नहीं है। एंड मैं आपको बता दूं कि पावर कंपनीज के ऊपर डेफ होता है, ये ज़रूर याद रखना, उनको पहले बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है। ये बात मैंने आपको पहले भी कवर कर कर बताई है कि इनके जो सोलार के पैनल रहने दो या कोई भी प्रोडक्शन के लिए इनको पहले यहाँ पर करोड़ों का, हज़ारों करोड़ों का खर्चा करना पड़ेगा, फिर उनको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर कर पैसा कमाना पड़ता है। तो एक्सपेंसेस थोड़े ज़्यादा होते हैं, हेवीली एक्सपेंसेस होते हैं पहले, इसलिए उनके ऊपर कर्जा देखने को मिलता है। यहाँ पर हम पहले इसके रिजल्ट देखेंगे। देखिए स्टैंड अलोन वाले और कंसोलिडेट वाले दोनों भी। तो यहाँ पर मैं आपको स्टैंड अलोन के रिजल्ट पहले दिखाता हूँ, बाद में स्टैंड अलोन के बाद कंसोलिडेट भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर कंपनी के अंदर जो भी चीज़ें या हमें यहाँ पर रिजल्ट के बारे में देखने को मिलता है ना, उसको पूरा देखना चाहिए। सभी फिगर्स इन करोड़ में हैं। एंड मैं इस कंपनी का पहले आपको इनकम दिखा देता हूँ। इनकम के अंदर आप देखिए कंपनी किस तरीके से आउटस्टैंडिंग लेवल का परफॉर्मेंस कर कर दिखा रही है। आपको यहाँ पर देखने के बाद पता चलेगा। ये पिछले साल कंपनी ने सितंबर 2021 में adani power ने 131 करोड़ रुपीस कमाए थे इनकम के अंदर, वो बढ़कर देखिए 328 करोड़ रुपीस हो गए हैं। यानी कि आप देख रहे हैं सेल्स कितनी ज़्यादा हो रही है इसके पास के। यहाँ पर जो भी इलेक्ट्रिसिटी जो होती है बेचकर कंपनी सेल्स में कितना स्ट्रांग इंप्रूवमेंट कर रही है वो आप समझ सकते हैं। एंड ये पिछले क्वार्टर में मीन्स जून महीने में 2022 को 288 करोड़ रुपीस कमाए थे इनकम में, वो बढ़कर 328 करोड़ रुपीस हो चुके हैं। मीन्स यहाँ पर कंपनी ने दोस्तों अपने इनकम के अंदर adani power ने बहुत अच्छे से इम्प्रूवमेंट कर कर दिखाई है। ये हो गई इनकम की बात। अब बात करेंगे इसके नेट प्रॉफिट के बारे में। तो स्टैंडअलोन के अंदर यहाँ पर एक company net profit after the taxes कितना जनरेट कर पा रही है वो मैं आपको दिखाता हूँ, पूरी तरीके से देखना। पिछले साल इस कंपनी ने 56.99 करोड़ का लॉस दर्ज किया था, वो लॉस कम होकर इस बार 51.58 करोड़ का हो गया। यानी कि मैंने जैसे आपको बताया देखिए कि कंपनी को सेल्स अच्छे से यहाँ पर होकर बिजनेस चला इसका, बट एक्सपेंसेस इतने ज़्यादा हो गए, ये पूरा पैनल लगाने के वास्ते जो भी जो चीज़ें रहती है उसके बारे में, तो एक्सपेंसेस ज़्यादा हो गए इनकम से भी, तो क्या होगा, लॉस हो गया, आप देख सकते हैं। और ये लॉस, अच्छी बात क्या है कि लॉस कम हो गया है। एंड यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पर देखेंगे 32 करोड़ का लॉस था, वो बढ़कर 51 करोड़ हो गया है इस क्वार्टर में। मीन्स क्वार्टरली बेसिस पर कंपनी ने लॉस बढ़ा दिया, ईयरली बेसिस पर लॉस कम किया। ये कौन से रिजल्ट थे, स्टैंडअलोन वाले। अब यहाँ पर मैं कंसोलिडेटेड की बात करता हूँ, उसके अंदर कुछ अलग ही आपको अभी adani power के अंदर देखने को मिलेगा। तो देख लेते हैं रिजल्ट को, जिससे हमें बहुत अच्छे से पता चल जाए। देखना यहाँ पर इसने net profit for the period कैसा कमाया तो आपको नज़र आ जाएगा। ये फिगर्स भी इन करोड़ में है। कंसोलिडेटेड रिजल्ट काफ़ी आउटस्टैंडिंग देखने को मिल रहे हैं, वो आपको मैं दिखा देता हूँ। पिछले साल कंपनी adani power कमा रही थी कितना, पूरा लॉस 230 करोड़ का लॉस कमाया था, यानी कि प्रॉफिट बिल्कुल कुछ भी नहीं, लॉस था पूरा पिछले साल। बट इस कंपनी ने इस साल छः सौ पंचानवे, यानी कि हम कह सकते हैं कि राउंड फिगरली भी 700 करोड़ रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया है। मीन्स ईयरली बेसिस पर आउटस्टैंडिंग लेवल के रिजल्ट है कंसोलिडेटेड adani power के। बट उसी तरीके से आप देखेंगे तो इसने यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पर बहुत डाउन ट्रेंड दिखाया। पिछले साल, सॉरी पिछले क्वार्टर में जून क्वार्टर फर्स्ट क्वार्टर जो हम कहते हैं उसे, उसके अंदर 4779 जो करोड़ों का कंपनी ने कमाया था नेट प्रॉफिट, वो घटकर 695 हो चुका है। मीन्स ईयरली बेसिस पर तो स्ट्रांग है Adani power, but quarterly basis पर बहुत ही अच्छे से यहाँ पर इसने परफॉर्म नहीं किया है। ये होगा देखिए adani power के रिजल्ट मैंने पूरी तरीके से कवर कर कर बता दिए। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि स्टॉक के अंदर थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग का असर देखने को भी मिला है और इसमें कोई डाउट नहीं। देखिए इतने बड़े तेज़ी के बाद किसी भी स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिलती है, तो आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म के निवेशक है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अदानी ग्रुप के स्टॉक आप सभी को पता है कैसे परफॉर्म करते हैं, मुझसे ज़्यादा आपके पास शेयर होंगे, मीन्स यहाँ पर आपको नॉलेज होगा ज़्यादा क्योंकि आपने यहाँ पर ख़रीदा हो तो। एंड मैं आपको और एक बात बता दूं कि इसके रिजल्ट के अंदर परसेंटेज वाइज कैसी इंप्रूवमेंट है। तो Adani power quarter two result profit jump कितना है, देखिए प्रॉफिट 201%, कितना 200% से भी ज़्यादा यहाँ पर नेट प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट हुई है।
कंपनी के। इनकम रेज 51%, जैसे मैंने आपको बताया भी दिया, कंपनी के रिजल्ट बहुत अच्छे से है एंड कंपनी ने एक अच्छी अचीवमेंट्स कर कर दिखाई है। कंसोलिडेटेड टोटल इनकम के अंदर क्वार्टर टू फाइनेंशियल रिजल्ट 2022 से लेकर 2023 come in at 8,445.99 crore was the higher by 51% point five as compare to 5,571.76 crore in financial year, जो यहाँ पर क्वार्टर टू रिजल्ट है 2022 के उसके अंदर। ये बहुत कुछ यहाँ पर बताया जाएगा आपको, आर्टिकल्स में पढ़ सकते देख सकते हैं। एंड यहाँ पर कंपनी कंटिन्यू यहाँ पर बाउंस बैक करने के लिए ही तैयार है। और इनकी इन्वेस्टमेंट देखिए क्या बता रहे हैं यहाँ पर इस कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर। ये सबसे बड़ा यहाँ पर देखने लायक आपके लिए टॉपिक रहेगा कि adani power के जो यहाँ पर मैनेजिंग डायरेक्टर वो बताते हैं कि हम रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर लगातार इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, अचीविंग नेशन बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये बहुत अच्छे से यहाँ पर एबिलिटी रखते हैं ग्रोथ कर कर दिखाने की। इंडिया में सबसे ज़्यादा ग्रोविंग यहाँ पर एनर्जी सेक्टर में कंपनी बनने वाली है। और जो अभी नीड है देखिए इंडिया की एनर्जी, उसके अंदर भी ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा लॉन्ग टर्म में बहुत बड़ी ग्रोथ यहाँ पर एक कंपनी दिखाने वाली है। ये सब कुछ चीज़ें बताई गई है खुद मैनेजिंग डायरेक्टर तरफ से, इसलिए मैंने रिजल्ट आपको डिटेल में बताए। अभी जो भी निवेशक पूरे रिजल्ट देखे होंगे उनको बहुत कुछ समझ में आ गया होगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।